जै मातादी आज मैं अपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री वैभव लक्षमी ब्रत का था और ये कथा इस परकार है कमला वेहज शुशील और संतोसी प्रवर्टी की स्तरी थी वैभगवान विश्नु की सची भक्ती अपने पती सोहन लाल के साथ गाउं में रहते उसने और उसके परिवार ने सधा दुख ही जहले थे तब पती पत्नी ने आपस में सलहा की और अपने बच्चों को लेकर एक बड़े शहर में आ गए शहर में आकर सोहन लाल ने एक धावा खोल दिया जिससे अच्छी आमदनी होने लगी यह सब श्री नाराने जी की ही किरपा का फल था जो कमला के आराध्य थे सब कुछ ठीठाक चल रहा था मगर कमला को एक ही दुख था कि जियो जियो उसके घर में धन बढ़ता जा रहा था त्यों तियो उसके पती की लाल सा भी बढ़ती जा रही थी उसने अपने कमाए धन को जुए सट्टे और लाट्रियों में लगाना शुरू कर दिया था कमला अपने पती की लालची परवर्टी से डरा करती थी मौके बे मौके वह उसे समझाती मगर सोहन लाल पर उसके समझाने का कोई असर नहीं होता था वह कहता तुम पागल हो कमला अरे इतने बड़े शहर में आकर भी हमने कोठी कार नहीं बनाई तो धिक कार है हमें गाओं छोड़ने पर जब इश्वर की किरपा होगी तो वह इसी काम में इतनी बरकत दे देंगे कि हम यह सब बना और खरीद लेंगे कमला कहती इश्वर क्या किरपा करेगा करंबीर अपने बल पर ही यह सब प्राप्त करते हैं सोहनला एंकार भरी बाते करता और कमला मन मसोस कर रह जाती सोहनला के कदम दिन बदिन बहकते चले गए उसे जब भी जुए सट्टे या लाटरी में नुकसान होता वह सराब पी कर आता इस परकार उसका धान अपने धंदे की तरफ से हटता चला गया जो डावा कल तक फायदे में चल रहा था वह धीरे धीरे नुकसान देने लगा इसी गम में कभी कभी सोहनला दिन में भी शराब पी लेता था जिस खारण उसकी दुकान पर ग्राकों का आना और भी कम हो गया इस पर भी सोहनला को कोई समझ नहीं आये वह विक्री के पैसों से जुए या लाटरी खेल लेता और शराब पी लेता घर में पैसा देना उसने बिलकुल बंद कर दिया कमला पैसों का जिकर करती तो वह काम मंदा होने का बहाना बना देता धावे का सारा समान एक दुकान से उधार आता था जब दुकानदार को उसके जुए किलत और शराब पीने का पता चला तो उसने भी उधार देना बंद कर दिया धावे के कारीगर भी पैसा ना मिलने के कारण काम छोड़कर चले गए नतिजा यह हुआ कि धावे में ताला पड़ गया अब तो घर में फाका होने लगा अब सोहनलाल काम धंदे की तलाश के नाम पर सुभा घर से निकल जाता और साम को ना जाने कहां से सराप पिकर लोटाता था घर में दो मासों बच्चे और कमला भूख से बिलगते रहते थे उज दिन तो कमला आज पडोस से मांगकर बच्चों का पेट किसी पर कार भरती रही मगर आज तो पडोसी ने भी नज़रे फेर ली आकिर कोई कब तर किसी पर दया कर सकता है रात होने पर बच्चे भूग से बिलक बिलक कर सो गए, नशे में दुथ सोहनलाल भी आकर सो गया और बैचारी कमला घर में बने मंदिर के सामने बैटी रात भर आसु बहाती रही उसका फिर्दय बार बार कह रहा था कि हे नाराण जी, यह मुझे किस पाप की सजा दे रहे हैं, आप पर भू मेरे परिबार पर आई संकट को टालो आज मेरे बच्चे भूख से बिलगते हुए ही सो गए, मेरा पती पतवरस्ट हो चुका है, हे लक्षमी पती रक्षा करो मेरे पती को सद्धुद्धी दो इसी प्रकार बिंती करते हुए कब सो गए उसे स्वेम ही पता नहीं चला, सुबह जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि बच्चे सोए पड़े हैं, पती नहाद हो रहा है, कमला उसकी नजरे मिली तो उसने सिर जुका लिया, फिर कपड़े पहन कर खामोसी से बाहर गया, कमला हाथ मुधो कर फिर से अपने नारण जी के मंदिर के सामने जा बैटी, चहरा गुटनों पर टिका लिया और सोचने लगी कि क्या करूं, बचे उटकर नाश्ता मांगेंगी तो क्या जवाब दूँगी, तभी दरवाजे पर दस्तख हुई, सेम हो इसी बहे दरव है, सादू ने कहा धन मेरे घर में, बाबा, अब क्यों मुझे अभागी का उपहास कर रहे हैं, मैं सच कह रहा हूँ बेटी, अपने घर की दिवार पर टंगी नहरण जी की तस्विर के पीछे देख, मा तिरा पुराना बटवा पड़ा है, जिसमें कुछ धन है, और सुन, ज़िवच्चों को पिता से कुछ लेना हो, तो उसे मा को मनाना चाहिए, मा स्वैम पिता को मना लेती है, यह ले, सादू ने अपने ज्हूले में से एक पुस्तक निकाल कर कहा, यह है, मा बैभवलक्षमी की वरत कथा की पुस्तक है, तु मा लक्षमी की सरण में चली जा, म जहां बैभवलक्षमी की किरपा होती है, वहां दुख तरिता निवाश नहीं करती, तु पुस्तक में लिखी विधी के अनुसार मा का वरत कर तेरा उधार होगा, नारायन, नारायन, कमला तो अपनी सारी सुद भुद भुलकर पुस्तक के प्रिष्ट पलटने लगी, अच तो हां दूर दूर तक उनका पता नहीं था, मगर नारायन, नारायन के शब्द अभी भी उनके कानों में गूंज रहे थे, कमला हत्प्रत सी रहे गई, तो क्या नाराजी मेरे नारायन का संदेश लेकर आये थे, जरूर यही बात है, सोचती हुई कमला तेजी से पलटकर भ पुर्दी आ गई उसके शरीर में, जल्दी जल्दी इसने स्नान किया और पुस्तक पढ़ने बैड़ गई, पुस्तक में सबसे पहले उसने बरत के नियम पढ़े और यह पढ़कर तो उसकी खुसी का ठिकाना ही ना रहा, मा बहव लक्षमी का वरत शुकरवार से आरम किया जाता है, यह सयोग ही था कि उस दिन शुकरवार ही था, उसने स्नानादी से निर्वित होकर नारायन जी के सामने ही संकल्प लिया कि बहव मा बहव लक्षमी के 21 वरत करेगी, उसके बाद बहव बाजार गई और खाने पीना और पुझा का सामान लेकर आ गई, उसने मा का पूजन किया और प्रातना की, हे मा, नारायन जी की आगया से मैंने आज आपकी शरन ली है, मेरी मनोती पूंड करना मा, मैं के वल इतना चाहती हूं कि मेरे पती को सदबुद्धी आए, वे सबी दुर्गुणों को त्याकर फिर से सदमाग पचलते वे अपना काम करे, जै मा बैभुलक्ष्मी, जै मा बैभुलक्ष्मी, ब्रत कथा कहकर उसने बच्चों को चूर्मा का परसाद दिया, अपने आस परोस में बाटा, फिर पती के इंजार में पलके विछा कर बैठ गई, रात आट बज़े उसका पती आया, कमला को यह देकर सुकत आशर हुआ कि आज वह नशे में नहीं था, कमला आज तो चमतकार हो गया, इश्वर की क्रपासे कल से ही मेरा ढावा फिर से चालू हो जाएगा, आज लाला ने स्वैम बुला कर कहा कि यदि मैं शराव और जुए गिला छोड़ दू तो वह मुझे फिर से आटा डाल आदी उधार दे अब हम सब मा बैवलक्ष्मी की शरण में हैं, मा बैवलक्ष्मी का ब्रत रखा है, मा बैवलक्ष्मी की सबी का मनों कामनाई पूर्ण करती है, एक बार मा जिससे प्रशन हो जाती हैं उसके जीवन में कभी भी दुख और दरिता की चाया नहीं पड़ती, मगर तुम्हें ये सब बताया किसने मेरा मन रुमान्चित हो रहा है कमला मुझे सब कुछ बताओ आओ स्वामी आओ आप भी पहले मां का आशरवाद ले कमला उसे मंदिर के समीप ले गई एक चौकी पस श्रीयंत्र के समक्ष मां बहुलक्षमी की जोट अभी भी जल रही थी और जल के पात में रखी कटोरी में गर का आखरी गहना कमला की नाख के सोने का कील पड़ा था सोहनलाल जैसे ही माता की जोट के समक्ष आया उसकी आँखों से अबर अशुधरा बहन इकली और हाँ जोटकर वै बोला हे मां बहुलक्षमी मैं लोब में फसकर पत ब्रस्ट हो गया था मेरा मैं बिना मेहनत किये धेर सारी दौलत पा लेना चाहता था मैं समझ गया कि मां आपने मुझे मेरे लालच का ही डंड दिया है हे मां अब मैं अपने परिवार सहीत आपकी शरण में हूँ हमारा उधार करो हे मां मैं आज से ही संकल्ब करता हूँ कि अपनी पतने के साथ आपके व्रत को करूँगा फिर दोनों ने मिलकर मां बहुलक्षमी का प्रसाद गहरान किया दूसरे दिन सोहनलाल ने अपने दुकान को जाड़ पोचकर साफ किया और उसके पुराने कारीगार भी वापस आ गए और दोपैर होते होते डावा पहले की भाती चलने लगा इसके बाद जब शुकरवार आया तो पती पतनी ने मिलकर मां बहुलक्षमी का वरत किया इस एक साफ़ता में सोहनलाल के घर की इस्तिती तेजी से सुधरने लगी अब सोहनलाल ने लोग लालच त्याकर सब कुछ मां की मरची पर छोड़ दिया इसी परकार एकिसमा शुकरवार आया तो दोनोंने अपने सगे समन्दियों को बुलाकर कथा कही साथ करुनियाओं का पूजन कर उन्हें बोजन कराया और उन्हें बहुलक्षमी वरत करता की एक एक कुस्तक भीट की इसके अत्रिक उन्होंने 101 प्रतियां सभी सरधालों में भी बाटी उसी दिन उन्होंने संकल्क लिया कि हम उमर घर निशकाम भाव से माव बैवलक्षमी का वरत करते रहेंगे बोलो माव बैवलक्षमी की जै कथा के बाद माँ से इस प्रकार प्रातना करनी चाहिए हे मा जिस प्रकार आपने कमला के मन की मुराद पूरी की ऐसे ही मेरे सभी और सभी वक्तों की मन की मुरादे पूरी करना अपनी शरण में आय की रक्षा करना सब को सुक्समर्धी धन धान और संतान देना और इस प्रकार बैव लक्षमी की वरत कथा समाप्त हुई